Hello and good morning everyone, myself Aqib Siddiqui और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स के alternatingcurrent का लेक्चर नंबर थ्री। तो स्टूडेंट्स, अभी तक लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू में हमने alternatingcurrent के मेजर पोर्शन को कंप्लीट कर लिया था। आज हम ऐसी टेक्निक पढ़ने जा रहे हैं जिसकी हेल्प से जो छह बेसिक तरीके के सर्किट्स हम लोगों ने पढ़ रखे हैं उनके सारे पैरामीटर्स हम लोग फाइंड आउट करेंगे सिंपल ट्रायंगल मेथड से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम तीन चार चीज़ें हैं जो, अ, फिर से लिख लेंगे। जैसे कि आपका ये है करंट I बराबर होता है I naught sine omega T, और आपका वोल्टेज होता है we not, we बराबर V naught sine omega T. और हमने पढ़ा कि I R M S is equals to होता है I naught by root two, और आपका वी आर एम एस ये होता है V naught upon root two. ठीक है, अब देखिए हमने छह तरह के सर्किट्स पढ़े। अगर हम लोग देखें सबको इंडिविजुअली, सर्किट्स, सर्किट्स हमारे पास छह तरह के हैं। एक तो प्योरली आर सर्किट, दूसरा हमारा प्योरली एल सर्किट और तीसरा हमारा प्योरली सी सर्किट। Are में क्या है, फाई phasedifference, या कह सकते हो यहाँ पे अगर इस तरह लिखें V and I in same phase. और एल सर्किट में आपका we lead करता है और सी सर्किट में आपका I lead करता है। फिर हम लोग बात करेंगे एल आर सर्किट के बारे में, फिर हम लोग उसके बाद बात करेंगे सी आर सर्किट के बारे में, फिर हम लोग बात करेंगे एल सी आर सर्किट के बारे में। और ये तीनों ही सर्किट्स जो हैं इनकी सीरीज कॉम्बिनेशन के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। तो हमने एक ट्रायंगल मेथड पढ़ा था जिसकी हेल्प से हम लोग किसी भी इन छह सर्किट में से किसी भी चीज़ का हम लोग रिजल्ट निकाल सकते हैं जो चीज़ हमें चाहिए हो, जैसे कि आपका impedance हो गया, आपका powerfactor हो गया, आपका फेज हो गया। तो सबसे पहली बात, अ, डायग्राम थोड़ा सा टेढ़ा है, थोड़ा सा इसको सीधा करते हैं। तो इस डिटेल, इन सब डिटेल्स को आप लोग नोट कर लीजिए, फिर हम लोग ताकि बोर्ड में थोड़ा जगह मिल जाए तो हम लोग और सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ सकें। चलिए थोड़ा सा बड़ा सा डायग्राम बनाएंगे ताकि कई सारे सर्किट्स कवर हो जाए। एक देखिए, जैसे मान लीजिए आपका ये है, ठीक, याद रखिएगा ये किसके लिए है, एल आर सर्किट के लिए, सी आर सर्किट के लिए और एल सी आर सर्किट के लिए। ये बात आप लोग याद रखिएगा। याद रखिए तीनों में ही देखिए आर है, रेजिस्टेंस। तो वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टेंस हमेशा आपको बेस में रखना है, ठीक है, इसमें ये चीज़ देखनी है। दूसरा कि परपेंडिकुलर में देखिए, ये परपेंडिकुलर ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, ठीक है। मैं बताता हूँ आपको, अगर इंडक्टिव सर्किट है तो वोल्टेज लीडिंग होता है, करंट lagging होता है, वीएल। तो हम लोग क्या करते हैं कि इस परपेंडिकुलर को इस परपेंडिकुलर को सेम कंसीडर करते हैं जस्ट फॉर लर्निंग पर्पस। लेकिन ल-, अगर हम लोग फिजिक्स की लैंग्वेज में बात करें तो वीसी के केस में यहाँ वीसी नीचे की तरफ होगा, ठीक है। अभी सिर्फ समझने के लिए यहाँ पे वीसी होगा तो वीसी, या दोनों होगा तो वीएल और वीसी का डिफरेंस। यहाँ से हमारा क्या जाएगा, फाई एंगल पे आपका रिजल्टेंट वोल्टेज जाएगा। तो इनकी जब पैरेलल शिफ्टिंग करेंगे वेक्टर की तरह तो यहाँ पे क्या आएगा, अगर वीएल है तो वीएल आएगा, वीसी है तो वीसी आएगा, और दोनों है तो वीएल डिफरेंस ऑफ वीसी आएगा, ठीक है। अच्छा, ये कर देंगे। उसके बाद देखिए हमें क्या निकालना है, हमें अगर हम हमें निकालना हो impedance, देखिए अगर एल आर सर्किट की बात करेंगे तो रूट के अंदर याद रखिएगा हमेशा जेड आर स्क्वायर आएगा प्लस एक्सएल आएगा, एक्सएल स्क्वायर। अगर सी है तो सी का स्क्वायर, और दोनों है तो दोनों का डिफरेंस। तो इसके अंदर क्या आएगा, रूट में R square plus X C square, और फिर एल सी आर के लिए रूट के अंदर आर स्क्वायर प्लस जहाँ पे भी इंडक्टर और कैपेसिटर साथ में आ जाए वहाँ पे दोनों का डिफरेंस लेते हैं। डिफरेंस का मतलब जो भी बड़ा हो उसमें से छोटे वाली वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देना है। अच्छा, प्योरली रेजिस्टिव की बात करें अगर तो हमारा Z बराबर आर होता है प्योरली रेजिस्टिव के लिए, प्योरली रेजिस्टिव, और Z बराबर एक्सएल होता है प्योरली इंडक्टिव, और Z बराबर XC होता है प्योरली कैपेसिटिव, ठीक है। ये चीज़ आपको याद करनी है। अब देखिए इस ट्रायंगल की हेल्प से हम लोग क्या-क्या निकाल सकते हैं। जैसे कि हमने पढ़ रखा है कि सिंस V बराबर क्या होता है आपका I Z, ठीक। अब अगर हम लोग कॉस फाई के बारे में जानें तो कॉस फाई एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं, powerfactor. क्या बोलते हैं, powerfactor. अगर हम इस ट्रायंगल से कॉस फाई निकालना चाहें तो क्या होगा, हमेशा कॉस फाई क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस कितना है आपका वी आर अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है वी। तो वी आर क्या आएगा, देखिए तीनों तरह के सर्किट के बारे में बात हो रही है, एल आर, सी आर और एल सी आर। तो ये बेस तो सब में वी आर ही रहेगा और ये भी सब में वही रहेगा। तो वी आर क्या होगा आपका, voltage drop across resistor I R, और वी बराबर क्या हो जाएगा आपका I Z.
तो आपको यहाँ से कॉस फाई की वैल्यू क्या मिल जाएगी, आर बाई जेड। अब जेड की तीन पॉसिबल वैल्यूज हैं, एक तो क्या है अंडर रूट में R square plus XL square, दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है अंडर रूट में R square plus X C square, और तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है अंडर रूट में R square plus XL difference of X C का होल स्क्वायर। यहाँ से तो कॉस फाई निकालना हम लोगों ने सीख लिया। अब हम लोग अगली चीज़ सीखेंगे, that is your tan phi. ये किसके लिए है, एल आर के लिए, ठीक, समझिएगा है टेन फाई। <clears throat> टेन फाई क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो अगर एल आर सर्किट की बात करेंगे तो V L upon V R आएगा, यहाँ पे आएगा V L upon V R. और V L voltage drop across inductor क्या होता है, I times XL, I XL. और वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टर क्या होता है, I R. तो ये मिल जाएगा आपका एक्सएल अपॉन आर. या यहाँ से लिख सकते हैं कि टेन फाई बराबर एक्सएल क्या होता है, ओमेगा एल अपॉन आर. अगर हम सी आर सर्किट की बात करें तो टेन फाई के लिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे वी एल की जगह वी सी और बेस वाला सबका सेम है तो वी आर हो जाएगा। वी सी कितना होगा, I times X C upon I times R. तो आई आई कट गया, एक्स सी क्या होता है one upon omega C R यहाँ पे हो जाएगा। और अगर हम एल सी आर सीरीज की बात करें तो यहाँ पे हमारा टेन फाई हो जाएगा V L difference of V C upon V R. तो वी एल क्या हो जाएगा आई एक्स एल और वी सी क्या हो जाएगा difference of I X C upon I R. तो यहाँ से आई कॉमन लेके कट जाएगा, तो tan phi L C R के केस में क्या मिल जाएगा आपको, XL difference of X C upon R, ठीक है। तो यहाँ से एक्सएल क्या होता है ओमेगा एल और एक्स सी क्या होता है, डिफरेंस ले लो, एक्स सी होगा one upon omega C upon R. तो यहाँ से हमने टेन फाई भी फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। तो एक सर्किट को समराइज करके आप कितनी आसानी से सारी चीज़ों को रिमेंबर कर सकते हो, ये बेसिकली ट्रिक है। तो इसे आप लोग फिलहाल नोट करें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोग अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं अपना resonance in series LCR circuit. Resonance in series LCR circuit, इसमें हम लोग पढ़ेंगे रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी के बारे में। दो तरह की होती है, एक लीनियर और एक होती है एंगुलर। दोनों ही चीज़ें आपको समझ में आएंगी, ठीक है। जैसे मान लो हमारे पास एक सीरीज LCR सर्किट है, ये एल हो गया आपका और ये आपका ये आपका सी हो गया और ये आपका आर हो गया, ठीक। और हमारे पास AC source as it is है जो कि हर सर्किट में रहा है, तो V is equals to V naught sine omega T, ठीक। अब देखिए अगर हम इसका impedance लिखें, क्या लिखें, अगर हम इसका impedance लिखें तो Z बराबर कितना आएगा, रूट के अंदर R square plus XL difference of XC का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है, एट Resonance, Resonance के वक्त अगर आपको एक चीज़ याद हो, Resonance जब आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, क्लास एलेवेंथ में भी पढ़ा होगा, Resonance, रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी, तो होता क्या है कि resonance is the special case of forced vibration in which the frequency of the vibrating object matches with the, sorry, frequency of the applied force matches with the natural frequency of the object और becomes integral multiple of that. तो कुछ कुछ वैसे ही यहाँ पे आप फील करोगे। तो Resonance के वक्त होता क्या है कि आपका एक्सएल और एक्ससी का डिफरेंस क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। या यहाँ से ये कंक्लूड करें कि एक्सएल बराबर क्या हो जाता है आपका, एक्ससी हो जाता है। ये बात आपको समझनी होगी। तो इस सिचुएशन में हमारा Z बराबर कितना हो जाएगा, भाई ये दोनों का डिफरेंस जीरो हो गया या दोनों बराबर हो गए, बात एक ही है, क्योंकि दोनों बराबर तब भी जीरो आएगा डिफरेंस। तो यहाँ पे जीरो हो गया तो Z बराबर कितना हो जाएगा, हाँ, तो circuit will behave like a purely resistive circuit during resonance. लेकिन Resonance करने की एक अपनी फ्रीक्वेंसी होगी, तो उस फ्रीक्वेंसी को यहाँ से निकालेंगे। एक्सएल बराबर एक्ससी है ना, तो हमने क्या पढ़ रखा है कि एक्सएल बराबर एक्ससी है, तो यहाँ पे लिखेंगे एक्सएल क्या है आपका, ओमेगा एल है, और एक्ससी क्या है, वन अपॉन ओमेगा सी है। तो ओमेगा को इस साइड ले जाएँगे और एल को नीचे भेज देंगे, तो क्या होगा, omega square is equals to one upon L C. तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, ओमेगा, यहाँ पे छोटा सा आर लगा देंगे ताकि ये पता चले कि this is the resonating frequency of the circuit, L C R circuit. Omega छोटा सा आर, तो ये यहाँ से आएगा, इतना आ जाएगा एल सी। ये तो आपकी क्या है, angular resonating frequency, angular resonating frequency. अगर लीनियर निकालना हो तो आपको पता होगा कि सिंस ओमेगा is equals to क्या होता है, टू पाई एफ, तो <clears throat> ओमेगा की जगह टू पाई एफ लिख दें तो टू पाई, तो ये तो कांस्टेंट है, एफ की जगह अगर हम छोटा सा आर लगा दें ताकि ये पता चले कि ये एक रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी है, तो ये बराबर कितना है, वन अपॉन अंडर रूट में एल सी। तो एफ आर या रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगा, one upon two pi under root में एल सी। ये बात आप लोग याद रखिएगा, इसे जल्दी से जल्दी नोट कर लें, फिर हम लोग पढ़ेंगे powers in alternating current circuit.
हाँ तो स्टूडेंट्स अब हमारा अगला टॉपिक है पावर्स या power in an AC circuit. AC circuit में पावर क्या है? तो अगर हम averagepower की बात करें पी ए वी जी, तो ये होता है V R M S into I R M S into cos phi. याद रखिएगा आपका कॉस फाई क्या होता है, powerfactor होता है, जो कि हर सर्किट के लिए सेम होता है ऑलमोस्ट, लेकिन हाँ जेड वैरी कर सकता है, लेकिन basic, basic formula, base formula सबका सेम होता है, बेस फॉर्मूला सेम होता है। क्या होता है, आर बाई जेड। और जेड के बारे में मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखा है, फिर से बता देते हैं। आर सर्किट के लिए, सर्किट में केवल अगर आर एलिमेंट है तो जेड बराबर आर होगा, और अगर इंडक्टर है केवल तो जेड बराबर एक्स एल होगा, और कैपेसिटर है केवल तो जेड बराबर एक्स सी होगा, और अगर एल आर है तो जेड बराबर क्या होगा, रूट के अंदर R square plus X L square. और अगर सी आर सर्किट है तो रूट के अंदर क्या होगा, आर स्क्वायर तो होगा ही होगा, साथ में एक्स सी स्क्वायर हो जाएगा। और अगर एल सी आर है तो क्या होगा, रूट के अंदर, रूट के अंदर R square plus X L difference of X C का होल स्क्वायर। तो देखिए कॉस फाई निकालना भी कितना आसान है। तो स्टूडेंट्स फिलहाल आप लोग इतना नोट करिए, मिलते हैं alternatingcurrent के लेक्चर नंबर 4 में। Thank you for supporting us, thank you.